हेलो दोस्तों, मेरे channel good food good life में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बरसात का मौसम चल रहा है तो लगता है कुछ अच्छा सा खाने का, लगता है शाम की चाय के साथ कुछ अच्छा सा कुछ नया सा मिल जाए तो कहने ही क्या है ना, ऐसे सभी लोगों को लगता होगा। तो फ्रेंड्स आइए आज हम बनाते हैं कुछ नई तरीके से वेज ऑमलेट। उसके लिए हमें चाहिए बेसन, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटा हुआ प्याज और हींग, जीरा, नमक और लाल मिर्च पाउडर। और भी आपको जो भी सब्ज़ी आपको इसमें ऐड करनी है वो आप इस वो आप इसमें कर सकते हैं। जैसे गाजर है, शिमला मिर्च है, आप इन सभी चीज़ों को बारीक काट लीजिए और इसमें डाल दीजिए। सबसे पहले हम डालेंगे जीरा और जो भी हमने बारीक कटी हुई सब्ज़ी थी वो भी सभी इसमें डाल देंगे। और हरी धनिया और हरी मिर्च आप ज़रूर डालें। मेरे पास आ, हरा धनिया नहीं था तो मैंने नहीं डाला है, आप इसमें हरा धनिया ज़रूर डालिए। और इन सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। लाल मिर्च पाउडर, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। जैसे हम डोसे का बनाते हैं या फिर पकौड़ियों का बनाते हैं, उसी तरह से हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर उसी तरह से इसका बैटर तैयार करेंगे। सभी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। इस तरह से, इस तरह से आप इसमें थोड़ी सी चाहे तो सूजी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको सूजी इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऐसे भी ये बहुत क्रंची बनेगा, बहुत टेस्टी बनेगा। देखिए इसकी इस तरह से इसका घोल रहेगा, ना तो ज़्यादा पतला रहेगा ना ज़्यादा गाढ़ा रहेगा। इस तरह से रहेगा कि आ, इसका ऑमलेट आराम से बन सके। इसको हम ढक देंगे। पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसको रेस्ट करने के लिए रखा था और पंद्रह मिनट हो गए हैं। उसके बाद देखिए अब ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। आप चाहे इसमें थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं, लेकिन आपको पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम एक नॉन स्टिक तवे को गर्म करेंगे। तवे अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम उसके ऊपर लगाएंगे ऊपर से तेल, रिफाइंड जो भी आपको लगाना है। देसी घी मत लगाना, उससे अच्छा नहीं बनेगा। और यहाँ पर मैंने घी लगा दिया है। उसके ऊपर अब हम इस तरह से फैला देंगे। बेसन को इस तरह से फैलाएंगे, जिस तरह से हम चीले को बनाते हैं, डोसे को बनाते हैं, उसी तरह से हम फैला देंगे और सेकेंगे इसको। दोनों साइड अच्छे से सेक लेंगे। ऊपर से हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और डालेंगे इसके, जिससे आसानी से निकल जाए। तो देखिए आसानी से निकल रहा है ये। सॉरी मेरा ट्राइपॉड टूट गया है तो मैं हाथ से ही कैम कैमरे को पकड़े हुए हूँ तो हिल रहा है, सॉरी उसके लिए।
मैंने इसको पलट दिया है ऑमलेट को और इसके ऊपर से डालेंगे अमूल का चीज़ है मेरे पास, वो हम इसके ऊपर से डालें और ये मेरा बेटा आया, चीज़ को खींच ले गया। <laughs> अब इसके ऊपर हम कद्दूकस करके पूरे में चीज़ को फैला देंगे। इसके ऊपर से मैंने चीज़ को डाल दिया था और ऊपर से मैंने अच्छे से इसको ढक दिया था, फिर पकाया था, जिससे चीज़ आराम से पूरे में फैल जाता है अच्छे से। और देखिए वेज ऑमलेट बनकर तैयार है। इसको आप शाम की चाय के साथ खाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए या फिर सुबह नाश्ते बनाकर खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.